हेलो फ्रेंड्स आपका स्वागत है हमारे कीचन में आज मैं आपके साथ सेर करूंगी घर के ही कुछ बेजिक सामान से हमारे सरीर का एक्स्रा फेट कैसे कम कर सकते हो और आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना शेयर करना और सब्सक्राइब करना तो चलिया ब पेले से गरम करने के लिए रख दिया था उसमें हम जीरा डाल देंगे और लो फ्लेम पे हमें इसको एक्डॉमिनिट के लिए इसे हमें इसको जलाना है इन तिनों का मिश्रन करने से पोटेशियम मेगनेशियम और जरूरी विटामिन भरपोत्र मात्रा में होता है जो हाट बीपी के लिए मरीजों के लिए भी बहुत ही फाइदेमंद होता है और पेट की समश्या होने पर भी कई सारे डोक्टरों में हाइब फाइबर का अधिक सेवन करने की सलाइदे तो एससे में सोफ जीरा और अजवईन के जरू और अजवएन का सेवन कर सकते हो और इससे आपका पेट भी साफ रहेगा अपको जि expect मेंद ही राहत रहत मिलेगी दिन में दो बार इसको ले सकते हो इसमें ग्लेंज की फ्लेम को न बंद कर देंगे औ एक टेबल स्पून ब्लेक सोल्ट डाल देंगे और इसका फाइन पावडर त्यार कर लेंगे और यह आमने इसका मिस्रन त्यार कर लिया है एक बावल में इसको निकाल लेंगे जिरा अजवाईन और सोफका पानी पीने से कॉलोस्ट्रल भी नियत्रन में रहता है इसमें इस सरीर का एक्स्ट्रा फेड भी कम हो जाता है अकसर कई सारो लोगों को अपना वजण कम करने में काफी दिक्धते आते हैं वजण कम करने कोई आसानी नहीं है क्योंकि खाने पर हमारा कंठ्रोल नहीं रेता अपने आहर में जीरे का सेवन करें रोटी में भी अजवाइन डाल कर खाए वही रोज बोजन के बाद सोफ का भी सेवन कर सकते हो अब मैं आपको बताती हूँ इसे पीने कैसे है एक गलास हमने पानी गरम करने के लिए रख दिया है इसको हलका गुंगोना पानी हमें कर लेना है आप इसे तिन तरह से इसको आप यूज कर सकते हो आप इसको तिनों को जीरा आजवाइन सोफ को रोस्ट करके इसको यह से बीना पावडर बनाए यह खाना खाने के बाद माउथ फ्रेशनर की तरह आप इसको यूज कर सकते हो और पावडर बना के गरम पानी में डाल के भी आप इसको यूज़ कर सकते हो यह हमारा मिस्टरन बनके रेडी हो गया है